जय माता दी, जय माँ कामाख्या। देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल के माध्यम से आप मनुष्य जीवन में आने वाले अनेक कष्ट, दुख, परेशानी, उनसे मुक्ति के उपाय प्राप्त करते हैं। जितने भी उपाय बताए जाते हैं पूर्ण रूप से शास्त्र सम्मत उपाय बताए जाते हैं। करना नहीं करना आपके ऊपर निर्भर करता है। मैं अपना धर्म निभा रहा हूँ, अब आपकी बारी है। ईश्वर ने आपको पढ़ाया है, ईश्वर ने आपको लिखाया है, बुद्धि सही दी है, विकलांग नहीं हो, पागल नहीं हो, अंधे नहीं हो, गूँगे नहीं हो, बहरे नहीं हो, तो आप भगवान का नाम लेकर के कष्ट भोगते हो। तो मनुष्य के जीवन में ऐसे बहुत से उपाय हैं जिनको करके आप इन कष्टों से निजात प्राप्त कर सकते हैं। <clears throat> जब किसी मनुष्य को कुछ भी समझ में नहीं आए कि मेरे साथ क्या हो रहा है, न उसे ग्रह नक्षत्र के बारे में पता लग रहा है, न ही उसका दिमाग काम कर रहा है, न उसके कुल देवी देवता सहयोग कर रहे हैं और न ही इष्ट देवता सहयोग कर रहे हैं, न उसकी छाया, उसकी परछाई भी उसका साथ नहीं देती है, पत्नी बच्चे भी साथ नहीं दे रहे, यानी कि किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा हो कि उसके साथ क्या हो रहा है। किसी मनुष्य के साथ में <clears throat> आदमी बर्बाद होते जा रहा हो, व्यापार धंधा बंद होने पर आ गया हो, ऐसी बाधा जो किसी के समझ में नहीं आ रही हो, ऊपरी बाधा भी हो सकती है, तंत्र बाधा भी हो सकती, काला जादू भी हो सकता है, नज़र दोष भी हो सकती है, मुठ करनी भी हो सकती है, खिलाई पिलाई भी हो सकती है, मियादी भी हो सकती है, पागल बन जा ऐसे भी किया जा सकता है, कोख को बांधा जा सकता है, व्यापार को बांधा जा सकता है, मांगलिक कार्यक्रम को बांधा जा सकता है, मस्तिष्क की सोचने की समझने की शक्ति को बांधा जा सकता है। और सब प्रकार से पूजा पाठ जिस जिसने जैसी पूजा बोली सब करवाने के बाद भी शांति नहीं मिलती हो तो मनुष्य शत्रु से परेशान हो, पति पत्नी में विवाद होता हो, ग्रह कलेश होता हो, व्यापार में नुकसान हो रहा हो, तरक्की नहीं हो रही हो, हर कार्य में असफलता मिलती जा रही हो और बहुत बार पूजा पाठ कराने के बाद भी समस्या का समाधान नहीं हो रहा हो, ऐसा अगर किसी मनुष्य के साथ हो रहा है तो ये मान करके चलें उसे परम पिता परमात्मा और माँ जगत जननी का श्राप लगा हुआ है।
उससे अच्छे व्यक्ति मिलेंगे ही नहीं जो उनके शाप से विमुक्त करा दे। तो ऐसी परिस्थिति जो हमने आपको बताई है कि कुछ भी समझ में नहीं आ रही हो कि उस मनुष्य के साथ में क्या हो रहा है, नहीं कोई देवी देवता जो तथाकथित शरीर में आती है पवन, वो भी कुछ नहीं बोल पा रही हो, जो बोल रही है सब करवा रहे हैं, परंतु फिर भी सफलता नहीं मिल पा रही हो, तो समझ जाओ परमपिता परमात्मा और माँ जगत जननी का श्राप है। <clears throat> ऐसे मनुष्य को कलयुग के तीन देवता हैं, <clears throat> उनकी पूजा करना चाहिए। तो कलयुग के तीन देवता कौन? एक तो हनुमान जी की पूजा करें, भैरव जी की पूजा करें और काली माँ की पूजा करें। तो व्यक्ति को इन तीनों देवताओं की पूजा करना होगी। अब जब उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा कि उसके साथ क्या घटना घटित हो रही है, तो उसे सर्वप्रथम किसी मंदिर में यानी कि आश्रम में जाकर के रहने लग जाना चाहिए, जिससे <clears throat> ग्रह नक्षत्र जो है वह उसको ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचा पाते हैं। यानी कोई भी व्यक्ति, चाहे स्त्री हो या पुरुष हो, यदि वह किसी भगवान की सेवा करने लग जाए, भगवान के मंदिर में के आसपास ही रहने लग जाए, उसकी पॉजिटिव एनर्जी के अंदर रहने लग जाए, मंदिर के अंदर झाड़ू पोंछा लगाने लग जाए, मंदिर की साफ सफाई करने लग जाए, मंदिर में दीपक लगाना प्रारंभ कर दे और मंदिर में रह कर के ही वह उस देवी देवता की, इन तीन जो देवी देवता मैंने बताए हैं, चाहे वो काली माँ हो, चाहे वो हनुमान जी हो, चाहे वो भैरव जी हो, इनकी स्तुतियों का पाठ करना प्रारंभ कर दे तो उसके ग्रह नक्षत्र या उसके पाप उसको ज़्यादा कष्ट नहीं दे पाएंगे। यानी हनुमान जी की सेवा करने का मतलब है हनुमान चालीसा का पाठ करना, बजरंग बाण का पाठ करना, हनुमान जी के जो छोटे मोटे बहुत से मंत्र हैं उनका जप करना और हनुमान जी के सामने श्री राम जय राम जय जय राम का जप करना, ओम क्लीम कृष्णाय नमः का पाठ करना, बम भैरवाय नमः, ओम बम भैरवाय नमः, क्रीम कालिकाय नमः, हम हनुमते नमः। ये छोटे छोटे मंत्र जो है हर समय अनवरत बोलते रहना चाहिए। तो धीरे धीरे पाप कटेगा। जब पाप कट जाएगा तो सुख की प्राप्ति अवश्य होगी। तो कलयुग के तीन देवता की पूजा मनुष्य को मंदिर में जाकर के करना चाहिए। तीनों उग्र देवता हैं, इसलिए इनकी पूजा घर पे नहीं की जाती है। काली माँ की सेवा करें, काली माँ की पूजा करें, नींबू काटे, काली माँ को आई गिरि नंदिनी नंदित मेदिनी विश्व विनोदिनी नंदनुते गिरिवर विंध्य शिरोदिनी वासिनी विष्णु विलासिनी जिष्णुनुते ये स्तुति ज़्यादा से ज़्यादा पाठ करे, चाहे वो 21 बार करे, 27 बार करे, चौवन बार करे, इससे भी आपके पापों का प्रायश्चित हो सकता है। बजरंग बाण का पाठ करना चाहिए 21 बार या 27 बार, और भैरव अष्टोत्तर शतनाम का पाठ करना चाहिए 27 बार या चौवन बार या 108 बार। आपके दिन पलटते देर नहीं लगेंगे, यह बिल्कुल निश्चित है, क्योंकि हमें जो सजा देते हैं वह ग्रह नक्षत्र के बहुत से जो प्रतिनिधि होते हैं वह सजा देते हैं, और वह जब सजा देते हैं तो भूत प्रेत पिशाच चुड़ैल डाकन जिन जिन्नात अब्बीस खब्बीस ये ही लगते हैं और यही सजा देने के लिए आ जाते हैं। तो ये डरते हैं किससे? काली माँ से डरते हैं, भैरव जी से डरते हैं, हनुमान जी से डरते हैं, क्योंकि दो तो रुद्र के अवतार हैं और काली माँ स्वयं आद्य शक्ति है। तो जो मनुष्य, जैसा हमने कहा है कि कोई भी पूजा पाठ सफल नहीं हो रही हो, किसी भी प्रकार का दान धर्म सफल नहीं हो पा रहा हो, हर जगह आपको अंधेरा ही अंधेरा नजर आता हो, तो आपको हमने जो उपाय बताए ये उपाय अवश्य करना चाहिए। फिर भी यदि आप नहीं कर सकते हो तो देव राधा ट्रस्ट सत्यवाणी चैनल से संपर्क करें। आपके घर पे आकर के, आपके दुकान पे आकर के, आपके फैक्ट्री पे आकर के, आपके व्यवसाय स्थल पे आकर के देव राधा ट्रस्ट के जो एक्सपर्ट प्रतिनिधि हैं वो आपके वहाँ आकर के इससे संबंधित जप तप हवन अनुष्ठान विधि विधान से कर, कर सकते हैं। Nine eight nine three one two eight zero four seven और seven six four nine eight six two seven one two पर व्हाट्सएप के माध्यम से संदेश दे करके संपर्क करें। कृपया फ़ोन नहीं लगाएं। जय माता दी, जय माँ कामाख्या।